दोस्तों नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल। NewsClick के कार्यक्रम आज की बात के साथ मैं urmilesh. मंगलवार यानी 3 मई को कई उल्लेखनीय मौके दर्ज हुए। ईद का त्यौहार था। इसके अलावा हम पत्रकारों के लिए और आम लोगों के लिए भी जो जनतंत्र में, democracy में जिनकी गहरी रुचि है, उनके लिए भी एक महत्वपूर्ण दिन था। world press freedom day था, यानी विश्व प्रेस स्वतंत्रता दिवस। यूनाइटेड नेशन यानी संयुक्त राष्ट्र संघ द्वारा इसे आयोजित किया जाता है हर वर्ष, और इस मौके पर दुनिया भर में press freedom को लेकर, प्रेस की आज़ादी को लेकर कार्यक्रम होते हैं और दुनिया भर में आकलन भी होता है कि press freedom का क्या हाल है। दोस्तों, इस मौके पर विश्व की एक मशहूर, बहुत मशहूर जो वैश्विक संस्था है आरएसएफ यानी रिपोर्टर्स विदाउट बार्डर्स, ये अपने पेरिस स्थित मुख्यालय से global index of press freedom यानी वैश्विक press freedom सूचकांक जारी करती है। और इस बार भी दोस्तों जो ग्लोबल इंडेक्स है press freedom का वो जारी कर दिया गया। ये जो press freedom index है पिछले कई सालों की तरह इस बार भी भारत के लिए बेहद बेहद निराशाजनक था। इतना निराशाजनक कि इसके बारे में मैं समझता हूं कि यही कहा जा सकता है कि ये अनप्रेसिडेंटेड है, यानी इसके पहले इतना ज्यादा पतन हमारे देश में press freedom का, इतनी तेजी से पतन कभी नहीं देखा गया। दोस्तों, पिछले वर्ष भारत की पोजीशन 180 मुल्कों में, 180 जो दुनिया के मुल्क हैं जिनका आंकड़ा press freedom index के लिए रिपोर्टर्स विदाउट बार्डर्स दुनिया भर में फैले अपने representative, observers, journalist, media specialist, सब तरह के लोगों से लेती है। ये ऑर्गेनाइजेशन ने जो इस बार सर्वे किया है उसमें पाया है कि भारत जो पिछले साल 142वें स्थान पर था press freedom index में, इस साल 150वें स्थान पर चला गया है। 180 में 150 पर हम पहुंच गए। 142 से नीचे 8 गिरे हैं। 8 नंबर भारत नीचे हो गया है। आखिर ये क्यों हुआ है? दोस्तों, मैं आपको बताऊं, कि सबसे पहले जो Press Freedom Index आया था वो 2002 में आया था और ये जो 2002 में आया था तब से लगातार अगर देखा जाए तो भारत की जो पोजीशन है उसमें शुरू के दिनों में एक कंसिस्टेंसी थी, लगता था कि वो लगभग आसपास है। लेकिन अगर हम 2010 से देखें तो 2010 से, बल्कि उससे थोड़ा पहले भी, तो वो लगातार लगातार भारत की पोजीशन नीचे गिरती गई। और ये केवल ये नहीं कि आ, केवल भारतीय जनता पार्टी की मौजूदा जो सरकार है सिर्फ उसमें गिरावट आई है, कांग्रेस लेड जो गवर्नमेंट थी उसके दरमियान भी गिरावट आई थी। लेकिन ये जो गिरावट इस बार की है आ, मोदी सरकार के दौरान, मैं समझता हूं, और मैं समझता क्या हूं, मैं ये ये जो आंकड़ा मैं आपके सामने पेश कर रहा हूं उसमें सबसे बड़ी गिरावट है। और ये भी एक बड़ी दिलचस्प बात है कि जब से अपने देश में इकोनॉमिक रिफॉर्म्स लागू किया गया और जब से उसका सिलसिला तेज हुआ है, जितना तेज सिलसिला Press freedom का, जितना तेज सिलसिला हमारे देश में इकोनॉमिक रिफॉर्म्स का चला है, उतनी ही तेजी से Press freedom का इंडेक्स भी उसमें भारत की पोजीशन लगातार गिरती रही है। और दोस्तों 2010 में हम यानी भारत 122वें स्थान पर हम थे, 122वें, 122, लेकिन 2012 में हम 131वें स्थान पर पहुंच गए। 131वें, 31वें स्थान पर 2022 में हम, हम 150वें स्थान पर पहुंचे हैं। इसके पहले हम 142वें स्थान पर थे। पता नहीं हम अब आगे कुछ साल और उस जो होगा उसमें 180 में हम किस पोजीशन पर पहुंचेंगे, ये अंदाज लगाना बहुत कठिन है। अब देखना यह है दोस्तों <clears throat> कि आखिर भारत क्यों नीचे गिर रहा है। जो Press Freedom Index के आ, जो संचालक हैं, जो ये उसको तय करते हैं, जो सर्वे कराते हैं, और इनका सर्वे बहुत ट्रांसपेरेंट होता है। ये दुनिया भर में, जैसा मैंने पहले कहा कि लोगों से बातचीत करते हैं, तरह-तरह के आकलन करते हैं और डेटा, जो डेटा कलेक्शन करते हैं, डेटा कलेक्शन का मतलब कि किस देश में कितने प्रेस के लोग मारे गए, कितने लोग गिरफ्तार किए गए, कितने अखबार बंद हुए, कितनी जगहों पर इंटरनेट का शटडाउन हुआ, ये सारी चीज़ें वो लेते हैं। और उसमें दोस्तों इन्होंने जो गिरा, गिनाया है अपनी तरफ से, यानी रिपोर्टर्स विदाउट बॉर्डर जो संस्था है, उसने कहा है कि भारत में गिरावट के जो कारण है वो पत्रकारों, पहला पत्रकारों के विरुद्ध हिंसा, और हिंसा में हर तरह की हिंसा है, वो तरह तरह की शक्तियों की तरफ से, ग्रुपों की तरफ से, समूहों की तरफ से, गुटों की तरफ से और साथ साथ राज्य की भी, यानी जो मशीनरी है उसकी तरफ से भी। दूसरा, जो मीडिया का राजनीतिक तौर पर भारत में पार्टीजन होना, यानी अगर दूसरे शब्दों में हम कहें तो उसका सत्ता की तरफ बेहद झुकाव बहुत बढ़ा बढ़ गया। जो झुकाव है प्रेस प्रेस का, मीडिया का, वो सत्ता का बिल्कुल एक तरह से भोंपू बनता जा रहा है। यह भी एक Press Freedom Index में भारत के पतन का, भारत के भारत की गिरावट का एक कारण ये भी बताया गया है। और तीसरा जो कारण बताया गया है, मीडिया स्वामित्व का संकेंद्रण। इसका क्या मतलब हुआ? इसका मतलब हुआ कि हमारे मीडिया की ओनरशिप में डाइवर्सिटी नहीं है। क्रॉस मीडिया ओनरशिप की जो धारणा है, क्रॉस मीडिया ओनरशिप जो है वह भी एक इसमें बहुत बड़ा कारण है। क्रॉस मीडिया जब ओनरशिप आप कहते हैं, यानी मीडिया में अलग अलग जो मीडिया है, अलग अलग जो समूह हैं, अलग अलग जो प्लेटफॉर्म्स हैं, उनमें हम देखते हैं कि एक ही तरह के ओनर, एक ही तरह के स्वामी अनेक तरह के मीडिया का संचालन करते हैं। यानी ओनरशिप जो है कुछ ही लोगों के हाथों में संकेंद्रित हो गई है और वो तरह तरह के प्लेटफॉर्म्स का संचालन करते हैं। दोस्तों, आज़ादी की लड़ाई जब अपने देश में लड़ी जा रही थी, हमारे देश में दरअसल प्रेस का जो विकास विस्तार होता है वो एंटी कॉलोनियल यानी उपनिवेशवाद, साम्राज्यवाद जो है अपने अपने देश में जो आ, हम जब हम जब उनकी दास्ता के अधीन थे तो उस दौरान हमारे देश में प्रेस का विस्तार होता है। फ्रीडम एक तरह से उसके लिए जो लड़ाई चल रही थी वह भी Press freedom की लड़ाई का एक हिस्सा था, प्रेस उसमें इन्वॉल्व था। तो उस समय अगर देखा जाए ओनरशिप ओनरशिप ब्रिटिश जो कंट्रोल बहुत सारे अखबारों के थे, बहुत सारे जो ऐसे अखबार थे, ऐसे ग्रुप्स थे, ऐसे प्लेटफॉर्म्स थे, ऐसी मैगजीन्स थी जो हुकूमत की सेवा में लगी रहती थी। लेकिन बहुत सारे ऐसे छोटे अखबार थे, मझोले अखबार थे और मैगजीन्स थी बहुत सारी अलग अलग भाषाओं में, जो आज़ादी की लड़ाई के जो हिस्सेदार लोग थे या जो उसे सहानुभूति रखते थे, उन लोगों की के द्वारा संचालित की जाती थी। तो वो दौर था जब हमारे यहाँ Press freedom ने एक परिभाषा ग्रहण की, एक तरह से उसकी धारणा का विकास हुआ और विस्तार होता रहा आज़ादी मिलने के बाद भी। इस पर गांधी ने, नेहरू ने और डॉक्टर बी आर अंबेडकर ने काफ़ी कुछ कहा है, काफ़ी कुछ लिखा है। तो दोस्तों, सबसे महत्वपूर्ण बात जो आज मैं आपसे करना चाहता हूं इस मुद्दे पर कि आखिर हमारे यहां जो Press freedom का ये बुरा हाल है वो अगर देखा जाए तो क्यों हो रहा है। कोविड 19 की रिपोर्टिंग के समय भारत में 55 पत्रकार गिरफ्तार हुए थे।
यानी उन पर तरह तरह के आरोप लगाए गए कि उन्होंने ये किया है, वो किया है, ऐसा उन्होंने कर दिया, ऐसा उनको नहीं करना चाहिए था और इसके एवज में उनको गिरफ्तार कर लिया गया। दोस्तों, एक जनवरी से अब तक भारत में एक पत्रकार की मौत हुई है और वो कालाहांडी जो उड़ीसा है वहाँ के रोहित कुमार बिस्वाल। इसके पहले अगर देखा जाए, कई सालों का अगर आंकड़ा लें तो लगातार कई जगहों पर प्रेस से जुड़े लोगों की गिरफ्तारियां हुई हैं। नॉर्थ ईस्ट में बड़े पैमाने पर गिरफ्तारियां हुई हैं। जम्मू kashmir में अभी हाल के दिनों में वहाँ पर फहद शाह, तैंतीस वर्षीय फहद शाह जो एडिटर हैं kashmir वाला पोर्टल के, उनको गिरफ्तार किया गया है अभी कुछ ही महीने पहले। इसके पहले सजाद गुल को गिरफ्तार किया गया था, आसिफ सुल्तान को गिरफ्तार किया गया, मसरत ज़ेहरा को गिरफ्तार किया गया। तो जम्मू kashmir में भी अगर देखा जाए तो एक तरफ दावा करती है हमारी सत्ता कि वहाँ लिबरल ढंग से काम किया जा रहा है, वहाँ पर काफ़ी उदारता के साथ लोगों को इन्वॉल्व किया जा रहा है ताकि वो मुख्य धारा में शामिल हों। लेकिन दूसरी तरफ जो प्रेस वहाँ का है और ख़ासकर जो छोटे मझोले प्रेस है वहाँ का, और वैसे भी जम्मू kashmir में कोई बहुत बड़ा अखबार नहीं निकलता, जैसे अपने देश में टाइम्स ऑफ india है, हिंदुस्तान टाइम्स है, इस तरह के बड़े बड़े अखबार वहाँ से नहीं छपते। तो उर्दू अंग्रेजी के जो अखबार छपते हैं वो छोटे मझोले अखबार ही हैं, लेकिन उन पर लगातार सत्ता का दबाव अगर देखा जाए तो उन पर बढ़ता रहा है। और दुनिया में सबसे अधिक इंटरनेट शटडाउन जहां जिन मुल्कों में कुछ हुआ है वो अफ्रीकन अफ्रीकन कंट्रीज जो हैं उनके बाद या उनके पैरेलल या बल्कि उनसे भी ज़्यादा भारत में कुछ महीने ऐसे हैं जब भारत में भारत ने पूरी दुनिया को सरपास कर दिया, सबको पीछे छोड़ दिया और इंटरनेट शटडाउन में हम अव्वल हो गए। जम्मू kashmir इसका सबसे बड़ा हिस्सा था जहां पर लगातार इंटरनेट को डिसरप्ट किया गया, बंद किया गया, लोगों को एक्सेस नहीं मिली और कई महीने बाद जब कई कई अगर अगर जम्मू kashmir में देखा जाए तो दो चक्र ऐसे दिखे जब महीनों तक लोगों को इंटरनेट नहीं मिली। तो ये स्थितियां थीं। मैं समझता हूं कि इन सारी चीज़ों का कल्मिनेशन है कि हम Press Freedom Index में न केवल गिर रहे हैं, बल्कि असलियत यह है कि हम democracy के इंडेक्स में भी गिर रहे हैं। हमारी democracy सिमट रही है और press freedom और democracy का एक गहरा नाता है। जिन मुल्कों में अगर आप देखिए इस बार का ही, इस बार का Press Freedom Index देखिए तो उसमें दुनिया के जो बेहतरीन मुल्क हैं वो कौन हैं? ये वही मुल्क हैं जहां पर पूंजीवादी लोकतंत्र सबसे ज्यादा बेहतर है, सबसे ज्यादा मैच्योर है, वहीं पर press freedom भी सबसे बेहतर है। वो कौन मुल्क है? normay है।
डेनमार्क है, स्वीडन है, एस्टोनिया है, फिनलैंड है, आयरलैंड है, ये टॉप ये टॉप के कंट्रीज हैं जहां पर press freedom सबसे ज्यादा वहां के लोग, पत्रकार, आम लोग इंजॉय कर रहे हैं। और देखिए अगर दूसरी तरफ कि जो दुनिया के सबसे बेहतरीन जो डेमोक्रेसीज है उनमें भी ये मुल्क ही शुमार हैं, normay वहां भी सबसे ऊपर है। तो कहने का मेरा मतलब यह है कि जिन मुल्कों में democracy मैच्योर है, जहां पर समानता की स्थिति थोड़ी बेहतर है, जहां पर एम्पावरमेंट है, जहां पर गरीबी और अमीरी के बीच में थोड़ा फर्क जो है वो कम है, वहां पर आप देखेंगे कि वहां पर लोकतंत्र भी मजबूत है और press freedom भी। दोनों का रिश्ता बिल्कुल साफ-साफ नजर आता है कि कितना गहरा है। अब आप उदाहरण आपको दे दें कि अपने अपना जो मुल्क है अगर उसको आप देखिए तो democracy का जो इंडेक्स है, पिछला इंडेक्स जो आया था democracy का, उसमें india 46वें स्थान पर था, 46 स्थान पर। और ये जो लोएस्ट स्कोर है, लोएस्ट स्कोर है किसी बड़े मुल्क का, और india press freedom की तरह democracy की जो इंडेक्स है उसमें भी लगातार नीचे गिर रहा है। तो अगर कोई सत्ताधारी दल हो या या सरकारी एजेंसियां हों, अगर वो ये कहती हैं कि रिपोर्टर्स विदाउट बार्डर्स भारत के प्रति पूर्वाग्रहग्रस्त है और वो पूर्वाग्रह यह है कि आ, हमें वो नीचे गिरा रहा है और इसका कोई ट्रांसपेरेंट सर्वे नहीं कराता वगैरह वगैरह, तमाम तरह के आरोप लगते हैं। और ये सरकारें भी कहती हैं, सत्ताधारी दल के लोग भी कहते हैं। टेलीविजन की डिबेट्स में मैंने कई बार सुना है, कई बार मैं ऐसी डिबेट में पार्टिसिपेंट भी रहा हूं जहां हमारे सामने भी लोगों ने कहा कि साहब हमारे प्रति, भारत के प्रति ये अनुदारता उनकी है क्योंकि ये विदेशी लोग हैं। लेकिन सवाल इस बात का है कि विदेशी लोग जब हमारी इकोनॉमिक ग्रोथ के बारे में अच्छी कहानियां बताते हैं, जब आईएमएफ, वर्ल्ड बैंक से लेकर तमाम ऑर्गेनाइजेशन, यूएस एजेंसीज बताती हैं कि भारत की प्रगति बहुत अच्छी है, तो हम उसका हल्ला मचाते हैं, हम उसका शोर मचाते हैं, हम उसको एक सर्टिफिकेट की तरह हम लेकर अपने सीने पर तान करके उसको घूमते हैं कि लीजिए अमेरिका की एक बड़ी एजेंसी ने, वर्ल्ड बैंक ने, आईएमएफ ने बताया कि india अच्छी ग्रोथ कर रहा है। तो दूसरी एजेंसी जब कहती है कि india बहुत बुरी स्थिति में press freedom में है, जब कहती हैं कि democracy के ग्राफ में बहुत नीचे है, जब कहती हैं कि human rights वायलेशन में बहुत खराब स्थिति है, तो आप कहते हैं कि ये क्यों? तो ये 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 दोहरी चाल नहीं चलेगी। या तो आप कहिए कि विदेश की किसी एजेंसी का कोई सर्वे आप नहीं मानेंगे, और या अगर आप कुछ का मानते हैं तो आपको सबका मानना पड़ेगा। तो ये मैं समझता हूं कि ये ये दोहरा मापदंड नहीं चलेगा। और दूसरी बात दोस्तों कि ये केवल एक press freedom के बारे में नहीं है, जैसा मैंने कहा ये democracy के बारे में है, ये अमीरी और गरीबी के बीच की बढ़ती हुई खाई के बारे में है। हमने देखा कि थॉमस पिकेटी ने अध्ययन किया, थॉमस पिकेटी दुनिया के जाने माने इकोनॉमिस्ट हैं और शास्त्री हैं, और उन्होंने, उनकी टीम ने जो अध्ययन अध्ययन किया उसमें पाया कि भारत में पिछले सौ सालों में जिस तरह से आप अमीरी और गरीबी की खाई बढ़ी है, ये ये पीछे के सौ सालों के आसपास पहुंच गया है। ये मुल्क कितनी अमीरी और गरीबी के बीच में खाई बढ़ी है। बिल्कुल आखिर में दोस्तों मैं कहूँगा कि हमारे देश के जो संविधान है उसकी ड्राफ्टिंग कमेटी के chairman doctor B R Ambedkar ने बहुत पहले कहा था, और उनका वो भाषण कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली का आखिरी भाषण था, संभवतः वो तारीख थी 25 नवंबर 1949, और उसमें उन्होंने कहा था कि आज हम democracy हमारी जो है उसको हमने पॉलिटिकल स्तर पर तो हासिल किया है, और जब 26 जनवरी को हमारा मुल्क गणतंत्र घोषित हो जाएगा, यानी 26 जनवरी 1950, तो हम पॉलिटिकल democracy के तौर पे बहुत ही खुशगवार मुल्क होंगे कि हमें पॉलिटिकल democracy मिली है, एक गणराज्य मिला है। लेकिन ये मत समझिए कि हमारी democracy बहुत सुंदर होगी। क्यों? क्योंकि सामाजिक स्तर पर और आर्थिक स्तर पर हम वाकई डेमोक्रेटिक नहीं होंगे। क्यों नहीं होंगे? क्योंकि सामाजिक और आर्थिक स्तर पर असमानता जारी रहेगी, असमानता बढ़ती रहेगी। अगर पॉलिटिकल अपनी democracy में इस संविधान के लागू होने के बाद अगर हमने असमानता का अपना जो ग्राफ है, असमानता अपने समाज में जो है आर्थिक और सामाजिक, उसको क्रमशः मिनिमाइज नहीं किया, उसको न्यूनतम नहीं किया, तो यकीनन इस मुल्क में पॉलिटिकल democracy बहुत बुरी स्थिति में होगी, वो ध्वस्त हो जाएगी। इस तरह का इस तरह का ऐलान, इस तरह की भविष्यवाणी डॉक्टर बी आर अंबेडकर ने की थी, जिन्होंने भारत के संविधान की ड्राफ्टिंग कमेटी के जो चेयरमैन थे। और आज वही सूरत हाल आपके सामने है कि पॉलिटिकल democracy चकनाचूर हो रही है। क्यों? क्योंकि समानता सामाजिक और आर्थिक वो हमने नहीं अचीव किया इतने सालों में। तो हम अमृत महोत्सव मना लें, चाहे हम कलश उठा लें, चाहे हम बड़े बड़े नारे लगा लें, लेकिन क्या हो रहा है हम देखते हैं। हम देखते हैं कि हमारे देश के बड़े नेता विदेश जब जाते हैं तो वो मीडिया के सवालों का जवाब नहीं चाहते देना। वो कहा कहा यह जाता है कि सवाल जवाब नहीं होगा, क्योंकि अपने देश में जो मीडिया है और जो बाहर का मीडिया है उसमें अंतर उनको दिखाई देने लगता है। तो दोस्तों ये जो असमानता अपने मुल्क में है सामाजिक स्तर पर, आर्थिक स्तर पर, वो मीडिया के अंदर भी दिखाई देती है। मीडिया में डाइवर्सिटी नहीं है। मुख्यधारा मीडिया में एक ही तरह के लोग हैं और एक ही तरह के लोग जो हैं वो एक ही तरह से जो सत्ता आती है, जो सत्ता का दबाव आता है, तो वो साथ खड़े हो जाते हैं। और दोस्तों बिल्कुल आखिर में एक काव्यात्मक अभिव्यक्ति, उसका एक छोटा सा अंश, नियम और लीक से हटकर चलने वाले अच्छे नहीं होते।
ये वे लोग सोचते हैं जो मीडिया से एक खास ढंग की अपेक्षा रखते हैं, खासकर अपने देश की नागरिकों से, समाज से। वो चाहते हैं कि सिर्फ उनकी सुनी जाए, वो किसी की बात ना सुने। तो नियम और लीक से हटकर चलने वाले अच्छे नहीं होते। ये सब विदेशी दुर्गुण है। अपने यहाँ तो बच्चों को शुरू से समझाया जाता है, बड़ों से बहस नहीं करते, बड़ों की बातों पर सवाल नहीं करते। अपना मीडिया अच्छा लगता है, अपना मीडिया उनको अच्छा लगता है, शुद्ध स्वदेशी सवर्ण, बिल्कुल अपने टीवी पुरम की तरह संस्कारी। विदेशी मीडिया अच्छा नहीं लगता क्योंकि वो सवाल करता है। उसके समाचार, समीक्षाएं और सर्वेक्षण सब फालतू होते हैं। अपने यहाँ भी उसी तर्ज पर गिटिर पिटिर करने वाले कुछ आ गए हैं। उनका इशारा अल्टरनेटिव मीडिया की तरफ है, या यूं कहा जाए सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स पर जो हैं उनको लेकर है, वे न्यूज़ पोर्टल को लेकर है, वेबसाइट्स को लेकर है। वे बेमतलब सवाल करते हैं। वो कहते हैं कि वे बेमतलब सवाल करते हैं, पर उन्हें पढ़ते ही कितने, उन्हें सुनते ही कितने, सब बेमतलब। सवाल करने वाले अच्छे नहीं होते। धर्म और विकास के रास्ते में अवरोध होते हैं। सवाल करना स्वदेशी गुण नहीं। स्वदेशी सत्ता से सवाल करने का औचित्य ही भला क्या है। वो कहते हैं कि सत्ता स्वदेशी है तो सवाल किस बात का। देश धर्म की नजर से तो ये democracy भी ठीक नहीं। दोस्तों, कई बार कहा गया है कि democracy भारत के लिए ठीक नहीं है। यह हाल के दिनों में कई एक बड़े-बड़े नेताओं ने कहा है कि democracy भी ठीक नहीं, वो स्वदेशी नहीं। democracy में लोग खराब हो जाते हैं, वे सवाल करने लगते हैं, सहमत और असहमत होना सीख लेते हैं। सवाल करना अच्छा नहीं, सवाल करते मीडिया की तरह सवाल करता आदमी भी अच्छा नहीं। नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल।